Namaskar dosto, मैं कमलेश्वर कुमार स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel car देख लो में। मैं वापस वीडियो लाया हूं और आज जो वीडियो बनने वाला है वो Tiago base model XE का बनने वाला है। टाटा की सबसे अगर आप कम प्राइस की एक वैल्यू फॉर मनी वाली अगर आप कार लेना चाहते हैं तो आप ये कार बिल्कुल लें और इसका वीडियो ज़रूर देखें, क्योंकि ये काफ़ी वैल्यू फॉर इम्पोर्टेंट होने वाली है। तो then इस वीडियो में सारा इस गाड़ी का मैं आपको फीचर्स बता दूंगा। तो then video अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और नहीं होंगे तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। तो दोस्तों करते हैं वीडियो को कंटिन्यू। तो दोस्तों आ चुके हैं गाड़ी के फ्रंट प्रोफाइल में। अगर आप फ्रंट से देख पा रहे होंगे तो ये कोई भी नहीं बोल पाएगा कि ये टियागो का बेस मॉडल है, लेकिन अगर थोड़ा सा अगर आप साइड प्रोफाइल में अगर जाते हैं तो आपको लगेगा कि हाँ ये बेस मॉडल है, क्योंकि वहाँ पे आपको कोई व्हील कवर या अलॉय व्हील्स आपको नहीं मिलता है टायर में। तो ये चीज़ है। Then सबसे पहले चलते हैं इसके की में। तो यहाँ पे आपको दो की मिलेगा, लेकिन ये दोनों आपको मैनुअली होगा, रिमोट या फ्लिप की आपको यहाँ पे नहीं मिलने वाला है, ये चीज़ है। तो then चलते हैं गाड़ी के फ्रंट में और देखते हैं कि आपको इस मॉडल में XE सबसे बेस मॉडल में क्या क्या आ जाता है। तो सबसे पहले अगर लाइट सेटअप में आते हैं तो यहाँ पे आपको वही बड़ा सा हेलोजन लैंप मिलेगा, या हाई बीम के लिए लो बीम के लिए यहाँ पे दोनों आपको मिल जाता है। Then यहाँ पे टर्न इंडिकेटर के लिए आपको लाइट मिल जाएगा, ये भी आपको नॉर्मल रेगुलर बल्ब भी होगा। लेकिन अगर बीच के कंसोल में आते हैं तो वही टाटा का पियानो ब्लैक में आपको ग्रिल मिल जाता है, जो कि देखने में काफ़ी इन्हेंस लुक लगता है। नीचे आपको कोई फॉग लैम्प नहीं मिलता है, लेकिन यहाँ पे आफ्टर मार्केटिंग फॉग लैम्प के लिए आपको स्पेस मिल जाता है, आप यहाँ पे कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको DRL के लिए आपको भी मिल जाता है, इनकेस अगर आपको कभी भी अभी लगाना हो तो आप यहाँ पे DRL लगा सकते हैं। Then अगर नीचे आते हैं तो यहाँ पे एयर सर्कुलेशन को बनाए रखने के लिए बहुत बड़ा स्पेस मिलता है। और फ्रंट से अगर देखा जाए तो एक मस्कुलर लुक लगता है। अगर आप देखिएगा फ्रंट से तो कोई नहीं बोल सकता है कि ये आपका बेस मॉडल है। Then अगर ऊपर में आते हैं तो इसमें आपको कोई रेन सेंसर वाइपर नहीं मिलेगा और इसमें कोई ऑटो हेडलैम्प आपको नहीं मिलता है, लेकिन वैल्यू फॉर मनी बहुत ज़बरदस्त है दोस्तों। यहाँ पे फ्रंट में आपको क्रोम फिनिश का आपको मिल जाएगा, जो लेफ्ट फेंडर से स्टार्ट होकर राइट फेंडर तक जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। Then अगर ऊपर आते हैं बोनेट की, तो थोड़ा सा बोनेट आपको गंदा लग सकता है क्योंकि ये स्टॉक यार्ड में गाड़ी है, लेकिन काफ़ी खूबसूरत लगता है और काफ़ी ज़बरदस्त लगता है। और ऊपर की बात अगर की जाए तो यहाँ पे आपको कोई सार फायर एंटीना नहीं मिलता है, यहाँ पे वही आपका वायर वाला मिलेगा जो अभी फ़िलहाल मिसिंग है, वो चीज़ हो सके गाड़ी के अंदर में होगा। तो ये चीज़ है ओवरऑल गाड़ी का फ्रंट प्रोफाइल। तो एक बार चलते हैं गाड़ी के साइड प्रोफाइल में। तो दोस्तों आ चुके हैं गाड़ी के साइड प्रोफाइल में। तो बात करेंगे इसके टायर से। तो यहाँ पे आपको नॉर्मल रिम मिलता है क्योंकि बेस मॉडल है, लेकिन एक चीज़ का बेनिफिट है कि यहाँ पे आपको टाटा का एक व्हील कैप मिल जाता है, छोटा सा जो एक ढक्कन टाइप का, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। Then बात की जाए टायर की तो यहाँ पे गुडियर का आपको टायर मिलता है। और टायर प्रोफाइल की बात की जाए तो 175/65 R 14 inch का आपको यहाँ टायर मिलता है। लेकिन then अगर बात की जाए इसकी ग्राउंड क्लियरेंस की तो यहाँ पे आपको 165 का ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है।
लेकिन फ्रंट में आपको डिस्क, पीछे आपको ड्रम मिल जाता है। Then इसके ORVM में अगर आते हैं तो यहाँ पे नॉर्मल मैट ब्लैक कलर का ही ORVM मिलता है। एक चीज़ आपको यहाँ पे मिसिंग होगा, टर्न इंडिकेटर, जो कि आपको यहाँ पे प्लेस किया गया है। तो बेस मॉडल है दोस्तों, तो जाहिर सी बात है थोड़ा सा तो आपका कॉस्ट कटिंग होगा, तो ये चीज़ है। और ये ऑटो फोल्डेबल नहीं आता है, इसको आपको अपने हाथ से ही आपको फोल्ड करना पड़ेगा। अब बाद में then after marketing में इसको आप मोटर लगवा के ऑटो फोल्डेबल बना सकते हैं, तो वो चीज़ है। Then अगर डोर हैंडल में आते हैं तो यहाँ पे भी आपको थोड़ा सा कॉस्ट कटिंग किया गया है। ये आपको मैट ब्लैक कलर का आता है, कोई भी आपको बॉडी कलर का नहीं आता है। और यहाँ पे भी अगर जो बीट आता है वो भी आपको पूरी तरीके से मैट ब्लैक कलर का ही आता है। तो ये रहा इसका साइड प्रोफाइल ओवरऑल। अगर ऊपर की बात की जाए तो यहाँ पे आपको वही टॉप मॉडल के जैसा ही एक बीट आता है, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है ब्लैक कलर का। तो ओवरऑल गाड़ी के साइड प्रोफाइल में कोई ख़ास ये चीज़ नहीं है, लेकिन आपके अपने प्राइस सेगमेंट में काफ़ी सारे चीज़ इसमें आपको मिल जाता है। तो ये रहा गाड़ी का ओवरऑल साइड प्रोफाइल। तो एक बार चलते हैं गाड़ी के बैक प्रोफाइल। तो दोस्तों आ चुके हैं गाड़ी के बैक प्रोफाइल में। तो सबसे पहले बात करेंगे लाइट सेटअप की। तो यहाँ पे आपको बैकलाइट के लिए जितना भी लाइट मिलता है सारा आपको रेगुलर लाइट ही मिलता है। लेकिन then ऊपर में आते हैं तो यहाँ पे हाई स्टॉप लैंप आपको मिल जाता है। नीचे की और आपको कोई वाइपर डिफोगर आपको नहीं मिलता है। लेकिन यहाँ पे आपको वही टाटा का लोगो, टियागो का बेजिंग, और यहाँ पे है कि आपको डिक्की को ओपन करने के लिए चाबी से ही आपको करना पड़ेगा। Then अगर आफ्टर मार्केटिंग अगर यहाँ पे अगर कैमरा इनबिल्ड करना चाहते हैं तो यहाँ पे वो चीज़ मिल जाता है, आप यहाँ पे कर सकते हैं। टियागो बेस मॉडल में एक बेनिफिट है कि यहाँ पे आपको डुअल पार्किंग सेंसर मिलता है, जो कि आपको टियागो टॉप मॉडल में मिसिंग है। अगर आप गाड़ी को कभी भी टॉप मॉडल बनाना चाहिएगा तो इसमें आपका बेनिफिट होगा कि आपको पार्किंग सेंसर मिल जाता है, ये चीज़ आपको बेनिफिट हो जाएगा। Then अगर पीछे की बात की जाए तो यहाँ मैट ब्लैक कलर का पीछे आपको बहुत अच्छा मिल जाता है देखने में, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। तो ओवरऑल रहा इस गाड़ी का सारा बैक प्रोफाइल। तो एक बार चलते हैं गाड़ी के बूट स्पेस में और देखते हैं कि वहाँ पे आपको क्या क्या मिल जाता है। तो सबसे पहले करते हैं बूट को ओपन। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, तो सबसे पहले बूट स्पेस आपको 242 लीटर का यहाँ पे आपको मिलेगा। और बात की जाए इसकी स्टेपनी की, तो यहाँ पे 80 किलोमीटर मैक्सिमम आपको स्पीड वाला मिलेगा, जो कि आपका जेके टायर का होने वाला है। और टायर साइज की बात की जाए तो यहाँ पे आपको 155/80 और 13 इंच का, 1 इंच का आपको कम मिलेगा आपको टायर, ये चीज़ है। Then यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर मिल जाता है, इनकेस अगर आपकी गाड़ी ब्रेक डाउन होती है तो आप इसको फ्रंट में आप रख सकते हैं अगले आने वाले गाड़ी को लोकेट करने के लिए। Then इधर आपको सारा टूल किट मिल जाता है, ये आपका बॉक्स है।
यहीं पे आपका सारा टूल किट्स आपको अवेलेबल हो जाता है। ऊपर आते हैं तो यहाँ पे 3-3 kg का कोई लगेज अगर कैरी करना चाहते हैं तो वो कैरी कर सकते हैं। और आफ्टर मार्केटिंग में पीछे आपको पार्सल ट्रे लगाने का स्पेस मिलता है, आप लगा सकते हैं। इसमें एक बेनिफिट है कि अगर आपको बूट स्पेस को बड़ा करना है तो यहाँ पे आपको बटन मिलता है, इसको आप ओपन करें और इधर भी आप ओपन करें और इसको पूरी तरीके से सीट को आप फोल्ड कर सकते हैं। तो ये इसमें एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल जाता है। तो ये ओवरऑल रहा डिक्की का सारा चीज़। तो then चलते हैं गाड़ी के रियर प्रोफाइल में और बात करते हैं कि रियर स्पेस में आपको क्या क्या मिल जाता है वहाँ पे। तो दोस्तों आ चुके हैं गाड़ी के रियर स्पेस में। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि पीछे आपको पावर बटन नहीं मिलता है, यहाँ पे आपको मैनुअली एडजस्ट करना पड़ेगा। और एक चीज़ है आपको कि फ्रंट में भी आपको पावर बटन नहीं मिलता है, उसको ही मैनुअली एडजस्ट करना पड़ेगा शीशा को, तो ये चीज़ है। Then अगर सीट की बात की जाए तो यहाँ पे आपको फिक्स सीट मिलता है हेडरेस्ट वाला, बीच में कोई आर्मरेस्ट नहीं मिलता है क्योंकि बेस मॉडल है। लेकिन अगर बात की जाए सीट की तो सेम आपको टॉप मॉडल का सीट मिलता है, कोई डिफरेंट नहीं है, वही फैब्रिक सीट आपको मिलता है और वही कुशनदार और ज़बरदस्त आपको सीट मिलता है, कोई डिफरेंट नहीं है। और अगर बीच की बात की जाए तो वही आपको थोड़ा सा टियागो में बम्प देखने का मौका मिलता है जो कि हर एक मॉडल में आता है। ऊपर में आपको एक बेनिफिट है कि ऑटो फोल्डेबल हैंड ग्रिप मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छा है, बेस मॉडल में बहुत सारे गाड़ियों में नहीं मिलता है लेकिन यहाँ पे मिलता है। और अगर आफ्टर मार्केटिंग अगर म्यूजिक सिस्टम लगाना चाहते हो तो यहाँ पे स्पीकर, ऊपर में ट्विटर का सारा स्पेस आपको मिल जाता है। और अगर डोर की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि पूरी तरह से मैट ब्लैक कलर में आपको यहाँ हैंड रेस्ट मिलता है जो कि काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे आप जो है हाफ लीटर का आराम से बोतल यहाँ पे कैरी कर सकते हैं। तो ये चीज़ है। तो ये ओवरऑल रहा गाड़ी का रियर प्रोफाइल। तो एक बार चलते हैं गाड़ी के फ्रंट प्रोफाइल में और बात करते हैं कि वहाँ आपको क्या क्या मिल जाता है। तो दोस्तों आ चुके हैं गाड़ी के फ्रंट प्रोफाइल में, आप देख ही पा रहे होंगे काफ़ी प्रीमियम लगता है देखने में। और ये आपको डुअल टोन में मिलेगा, मैट ब्लैक और नीचे आपको थोड़ा सा ग्रेनेस वाइट कलर का आपको फीलिंग आता है, तो ये काफ़ी ज़बरदस्त लगता है। Then सबसे पहले बात करेंगे ड्राइवर डोर की, तो यहाँ भी आपको सेम मिलता है, इधर आपको नॉर्मल मैट ब्लैक कलर का ही मिलता है। Then अगर नीचे भी आते हैं तो आर्मरेस्ट भी आपको मैट ब्लैक कलर का मिलेगा और फ्रंट ड्राइवर सीट भी आपको मैनुअल एडजस्ट करना पड़ेगा, तो ये चीज़ थोड़ा सा आपको खल सकता है। लेकिन सबसे बड़ी बात कि आपको ORVM का मिरर को भी आपको मैनुअली एडजस्ट करना पड़ेगा। यहाँ जो आपको है, जैसे मैंने ये एडजस्ट किया तो यहाँ पे आपको मैनुअली एडजस्ट करना पड़ेगा, उधर वाला भी आपको उधर से ही करना पड़ेगा, तो ये चीज़ है। Then यहाँ पे कोई आपको सीट एडजस्टेबल नहीं मिलने वाला है, फिक्स आपको सीट मिलेगा। लेकिन एक चीज़ बेनिफिट है कि इसमें आपका स्टीयरिंग टिल्ड है, आप अपने हाइट के अनुसार स्टीयरिंग को ऊपर नीचे कर सकते हैं। तो चलते हैं एक बार गाड़ी के अंदर और बताते हैं कि अंदर में आपको क्या क्या आ जाता है।
तो दोस्तों आ चुके हैं गाड़ी के अंदर में, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। तो स्टीयरिंग की बात कर रहे थे तो यहाँ पे आपको वही टाटा का डी शेप में स्टीयरिंग मिलेगा जो कि आपका टिल्ड है। आप अपने हाइट के अनुसार ऊपर नीचे कर सकते हैं, जो मैंने पहले ही बता दिया। यहाँ पे आपको पियानो ब्लैक कलर का मिलेगा। यहाँ पे आपको एक एयरबैग यहाँ मिलेगा, दूसरा एयरबैग आपको यहाँ मिलेगा। एक चीज़ का बेनिफिट है कि अगर आप बेस मॉडल भी लेते हैं तो आपको दो एयरबैग यहाँ पे मिल जाता है। इधर कोई आपको माउंटेड कंट्रोल नहीं मिलेगा क्योंकि गाड़ी में कोई आपका म्यूजिक सिस्टम आपको अवेलेबल नहीं है, तो ये चीज़ है। लेकिन आपको हॉर्न के लिए आपको साइड साइड में ही आपका प्लेस किया गया है, जो कि यहाँ और आपका यहाँ पे है, तो ये चीज़ है। तो then अगर बात की जाए इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की, तो मैं गाड़ी को स्टार्ट करके दिखा देना चाहता हूँ। तो यहाँ पे भी आपको पूरी तरह से फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है। इस पर आपका tachometer, trip meter, distance to empty, सारा चीज़ यहाँ पे आपका शो करने वाला है। जैसे ये एवरेज बता रहा है कि अभी गाड़ी आपकी 32 किलोमीटर और चल सकती है, सारा चीज़ यहाँ पे आपका शो करने वाला है। तो ये चीज़ रहा ओवरऑल गाड़ी का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। तो then चलते हैं एसी वेंट में। तो यहाँ पे आपको एक थोड़ा सा प्रीमियम लगेगा कि एसी वेंट आपको पूरी तरह से पियानो ब्लैक फिनिश में आता है, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। Then यहाँ पे आफ्टर मार्केटिंग आप कभी भी म्यूजिक सिस्टम लगाना चाहते हैं तो वो चीज़ आप कैरी कर सकते हैं, या तो इसमें आप छोटा या फिर इसको पूरा पूरा खुलवा के आप बड़ा म्यूजिक सिस्टम यहाँ पे कर सकते हैं, लगा सकते हैं। Then यहाँ पे आपको स्पेस मिल जाता है, इनकेस अगर आप अपना फ़ोन वगैरह होल्ड करना चाहते हैं, रखना चाहते हैं, तो यहाँ पे आप कैरी कर सकते हैं। Then AC vent में आते हैं तो यहाँ आपको मैनुअली एसी वेंट आपको मिल जाता है। नीचे आते हैं तो वही आपका कार चार्जर जो गोल वाला आता है वो चीज़ मिल जाता है। स्पेस की बात की जाए तो यहाँ पे फ़ोन रखने के लिए बड़ा सा आपको स्पेस मिल जाता है। गियर में आते हैं तो 5 गियर विथ एक रिवर्स के साथ पूरी तरह से लेदरेट आपको गियर मिलता है। यहाँ पे अगर आते हैं तो छोटा मोटा 2 कप होल्डर मिलता है और ये आपका हैंड ब्रेक मिलता है, ये भी काफ़ी प्रीमियम फिनिश में आता है। Then पीछे के लिए आपको 1 लीटर का बोतल रखने के लिए यहाँ पे होल्डर मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़बरदस्त हो जाता है। Then अगर आते हैं इसके ग्लो बॉक्स में तो ये चीज़ काफ़ी अच्छा है कि यहाँ पे 15 लीटर का ग्लो बॉक्स मिलता है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात कि यहाँ पे कोई कूल ग्लो बॉक्स तो नहीं मिलता है, लेकिन ये चीज़ जो ओपन होता है काफ़ी स्लोली होता है। कभी बार होता है बहुत सारी गाड़ियों में कि ऑटोमेटिक पूरा गिर जाता है, ये तो थोड़ा सा ओड लगता है, लेकिन ये चीज़ है कि इसमें आपको स्लोली ओपन होता है तो ये काफ़ी अच्छा लगता है। Then अगर दूर में जाते हैं तो यहाँ पे 0.5 लीटर मतलब हाफ लीटर का आपको बोतल होल्डर मिल जाता है। और यहाँ पे अगर कोई की वगैरह आप कैरी करना चाहते हैं तो वो चीज़ आपको यहाँ पे अवेलेबल होता है। तो ये रहा गाड़ी का सारा ओवरऑल नीचे से। तो एक बार चलते हैं गाड़ी के ऊपर में। तो यहाँ पे कोई आपको वैनिटी मिरर आपको नहीं मिलेगा। IRVM भी आपको मैनुअली एडजस्ट करना पड़ेगा, कोई इसमें डे नाइट IRVM आपको नहीं मिलता है।
इधर आते हैं तो आपको यहाँ पे कार्ड होल्डर तो आपको अवेलेबल है, वो चीज़ मिल जाता है। एक चीज़ बेनिफिट है कि अगर इस मॉडल में भी अगर लेते हैं तो यहाँ पे LED light मिलता है, जबकि अगर आप पंच लेते हैं ना तो पंच में भी आपको LED light नहीं मिलता है। तो ये ओवरऑल गाड़ी का हुआ फ्रंट सारा फीचर्स। तो एक बार चलते हैं गाड़ी के इंजन स्पेसिफिकेशन में। तो दोस्तों आ चुके हैं गाड़ी के इंजन प्रोफाइल में। तो बात करेंगे इसके इंजन की। तो सबसे पहले आप जान लें कि टियागो में आपका ओनली पेट्रोल इंजन आता है। और बात करी जाए इसकी पेट्रोल इंजन की तो यहाँ पे आपको 1.2 लीटर का 1200 सीसी इंजन का आने वाला है, जो कि अभी पूरी तरीके से BS6 engine है। और इस इंजन में आपको जो मैक्सिमम पावर जनरेट होगा 86 PS का। और इसकी बात की जाए टॉर्क की तो 113 न्यूटन मीटर आपको यहाँ पे टॉर्क देखने का मिल जाएगा। इस इंजन में एक चीज़ का और बेनिफिट है कि इसमें आपका ABS, EBD, CSC सारा चीज़ है। अगर आप गाड़ी को कभी भी कॉर्निंग करवाते हैं, हाई स्पीड पे चलाते हैं तो आपकी गाड़ी परफेक्ट बनी रहेगी, आपकी गाड़ी रोड पकड़ के चलेगा, तो वो सारा चीज़ मिल जाता है। साथ में बात की जाए इसकी बैटरी के तो यहाँ पे एक्साइड का बैटरी मिलता है, जो कि अभी के टाइम पे बहुत ब्रांड वाली बैटरी हो चुकी है। तो ये ओवरऑल रहा सारा गाड़ी की फीचर्स। और इसमें आपको इमोबिलाइज़र Base Model में भी मिल जाता है। ये क्या चीज़ है कि अगर आपकी गाड़ी चलती हुई में अगर कहीं एक्सीडेंट हो जाता है तो ये ऑटोमेटिक इंजन को ऑफ कर देता है, ताकि आपका सेफ्टी पर्पस और अच्छा हो जाए, इन्हेंस हो जाए। Then बात की जा रही है टियागो की, तो यहाँ पे आपको 4 स्टार रेटिंग की सेफ्टी रेटिंग इस गाड़ी में मिल जाता है, जो कि अभी के टाइम पे हैचबैक सेगमेंट की, छोटी हैचबैक सेगमेंट की सबसे प्रीमियम सेफेस्ट कार मानी जाती है। तो अगर आप एक अपने फैमिली के लिए एक ऐसी गाड़ी लेना चाहते हैं जो कि अभी के टाइम पे सबसे कम प्राइस में और सबसे value for money safest car हो, तो आप इसे परचेस कर सकते हैं। बात की जाए इस गाड़ी की प्राइस की तो आपको एक्स शोरूम 5,40,000 पड़ेगा, जबकि हज़ारीबाग में इसका ऑन रोड 6,14,000 आपको पड़ने वाला है। तो ये रही ओवरऑल गाड़ी की सारा फीचर्स, सारा डिटेल। तो अगर किन्हीं को इस गाड़ी को लेना है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में अपना नंबर दे दूंगा। तो दोस्तों ये रही सारा वीडियो। अगर आप वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और नहीं होंगे तो Subscribe करके जरूर जाइएगा। तो करते हैं दोस्तों यहीं पे वीडियो को एंड।